हाय एवरीवन, स्वागत है आपका चैनल StudyJet में। Rohtak Court के अंदर पीएन और स्टेनोग्राफर की वैकेंसीज निकली हुई हैं। स्टेनोग्राफर की पहले निकली थी तो मैंने अलग से वीडियो बना रखी है उसकी, तो चैनल पर विजिट करके पूरी जानकारी देख सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ मैं पीएन वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं। तो Rohtak Court के अंदर पीएन की वैकेंसीज निकली हुई हैं, टोटल दस पोस्ट हैं। कैटेगरी वाइज देखिएगा, चार जनरल की वैकेंसीज हैं, एक जनरल एक्स सर्विसमैन की है, दो बीसीए, एक बीसीबी और दो एससी कैटेगरी की वैकेंसीज हैं। और ये जो वैकेंसी है आपकी सोलह नौ सौ से तिरपन पाँच सौ जो ग्रुप डी का पे स्केल होता है हरियाणा में, वो पे स्केल रहेगा, यानी कि जो फर्स्ट सैलरी आपको दी जाएगी वो इक्कीस बाईस हज़ार के अराउंड आपको दी जाएगी। आगे बात करें तो देखिएगा एस एस qualification की बात करें तो आप मिडिल स्टैंडर्ड पास होने चाहिए, यानी कि आप एट्थ पास हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट आपकी एज लिमिट आपकी अठारह से बयालीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एक एक दो हज़ार चौबीस को, यानी कि एक एक दो हज़ार चौबीस को आप अठारह से कम या बयालीस साल से ज़्यादा के आप नहीं होने चाहिए। आगे बात करें रिजर्वेशन, जो कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन सरकार देती है, एज में भी छूट देती है पाँच साल, तीन साल, तीन साल ओबीसी के लिए, पाँच साल एससी कैटेगरी के लिए, तो वो रिजर्वेशन भी अप्लीकेबल होगा। लास्ट डेट की बात करें तो देखिएगा आपकी उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस आपकी लास्ट डेट रहेगी शाम पाँच बजे तक। आपको इसके लिए offline form भरना है, आगे बताने वाला हूँ वीडियो में किस प्रकार से फॉर्म भरना है। तो वो फॉर्म आपका डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज Rohtak इस एड्रेस पर आपका पहुंच जाना चाहिए उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले शाम पाँच बजे तक आपका फॉर्म वहाँ पर पहुंच सकता है। और जो फॉर्म है आप बाई पोस्ट या फिर बाई हैंड ऑफिस में जमा करवा सकते हैं, डाक के थ्रू या खुद से जाकर Rohtak Court के अंदर आप जमा करवा के आ सकते हैं। आगे बात करें तो जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका इंटरव्यू बेस रहेगा और इंटरव्यू का शेड्यूल जल्द ही आपकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है उस पर डाल दिया जाएगा। इंटरव्यू बेस आपका सिलेक्शन है और ऑफिशियल वेबसाइट आपकी ये रहेगी। यहाँ से आप फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो इंटरव्यू का शेड्यूल आएगा वो भी आपको वो यहीं पर मिलेगा। आगे बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि जो भी आप जो लिफाफा आप तैयार करें जिसमें फॉर्म डाल कर भरेंगे तो उसके बाहर ज़रूर लिख देना application for the post of PN और सारे डॉक्यूमेंट्स साथ में अटैच कर देना। और यहाँ पर वही बात सब कुछ। अब बात करते हैं आपके फॉर्म की, किस प्रकार से आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो ये जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये आपको ऑफिशियल फॉर्म है, ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया मैंने और ये फॉर्म आपको मेरे Telegram ग्रुप पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप मेरे Telegram पर जाएगा तो वहाँ से आपको ये पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। तो और भी जो डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा के उनमें भी वैकेंसीज निकली हुई हैं, तो Telegram ज़रूर चेकआउट कर लेना, सारी वीडियोज़ भी डाल रखी है मैंने, फॉर्म भी डाल रखे हैं, तो लास्ट डेट क्या है सारी डिटेल्स देख लेना और अप्लाई कर देना। और अब बात करते हैं इस फॉर्म की किस प्रकार से आपको भरना है। यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो पेस्ट करनी है, जो भी आपकी रिसेंट फ़ोटोग्राफ है, जो अभी इसी साल या तीन चार महीने पुरानी हो चल जाएगी, तो वो फ़ोटो आपको लगानी है यहाँ पर। फिर आपको लिखना है आपका नाम, यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में सब पूरा फॉर्म भरना है, छोटे अक्षरों में नहीं भरना, सारे बड़े अक्षर लेने हैं। फिर आपका फादर या हस्बैंड जो भी है वो नाम आ जाएगा यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है वो आ जाएगी। फिर एक एक दो हज़ार चौबीस को आप कितने दिन, कितने मंथ और कितने साल के हो गए हैं वो बता देना है आपको। और फिर सेक्स मेल या फीमेल जो भी है आपका वो बता देने हैं। नेशनलिटी इंडियन आ जाएगी। फिर आपका यहाँ पर एड्रेस आ जाएगा, यहाँ पर कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस आ जाएगा। फिर आगे आपकी कास्ट कौन सी है, कैटेगरी, कैटेगरी आपकी जनरल है, B C A, B C B, ex serviceman है, एस सी है, जो भी कैटेगरी है आपकी वो यहाँ पर बता देनी है। फिर एकेडमिक qualification, आप कितने पढ़े लिखे हैं तो वो बता देना आपको। फिर आगे बात करें तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले आपको टेंथ सॉरी एट्थ की डिटेल्स भरनी है, कौन से बोर्ड से आपने की थी, कौन से साल आपने की थी, और डिवीज़न क्लास परसेंटेज की ये आपको नहीं पता तो आप खाली छोड़ सकते हैं इनको। और यहाँ पर कितनी परसेंटेज मार्क्स है तो वो बतानी है। और फिर आती है टेंथ की डिटेल्स। और तो टेंथ की डिटेल्स के लिए आपकी कौन सी बोर्ड है, कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने बोर्ड से की है, हरियाणा बोर्ड से या सीबीएसई बोर्ड से या फिर राजस्थान से की है, तो आप वो बता सकते हैं यहाँ पर। कौन से साल आपने की थी वहीं सेम डिटेल्स आ जाएंगी। फिर ग्रेजुएशन की डिटेल्स आ जाएंगी, और कोई qualification है, कोई डिप्लोमा कर रखा है तो उसकी डिटेल आपकी यहाँ पर आ जाएंगी इस कॉलम में। फिर आपका एक्सपीरियंस, कितने साल कोई अपने पीएन का एक्सपीरियंस हो आपके पास, कहीं काम किया हुआ हो तो उसकी डिटेल आ जाएंगी यहाँ पर। फिर आपके कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर यहाँ पर आ जाएंगे। फिर ईमेल आईडी, जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो आ जाएगी। और जो भी डॉक्यूमेंट्स साथ में अटैच करें वो सारे सेल्फ अटेस्टेड अटैच करने, सारे सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी आपको अटैच करनी है। फिर आगे देखिएगा यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, सन, सन डॉटर वाइफ जो भी है आप, वो उसका आपके फादर का नाम या फिर आपके हस्बैंड का नाम वो यहाँ पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपकी डेट, कौन सी तारीख को आप फॉर्म भर रहे हैं वो डेट आएगी यहाँ पर, प्लेस कहाँ से आप फॉर्म भर रहे हैं, फिर यहाँ पर आपके साइन आ जाएंगे, सिग्नेचर। तो ये सारे फॉर्म फिलअप करके फिर डॉक्यूमेंट्स देखिएगा। सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड लेना है, आधार कार्ड हो जाएगा, एक फैमिली आईडी की फ़ोटोकॉपी हो जाएगी, और कास्ट सर्टिफिकेट के लिए आपकी जो सर्टिफिकेट होती है वो हो जाएगी। फिर आपकी जो डोमिसाइल है कि हरियाणा के हैं आप, तो वो हो जाएगी डोमिसाइल आपकी। और एट्थ की सर्टिफिकेट है तो एट्थ की सर्टिफिकेट हो जाएगी एक, टेंथ की सर्टिफिकेट, ये दो चीज़ सारे सेल्फ अटेस्टेड आपको साथ में अटैच कर देने हैं।
तो एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन की सर्टिफिकेट भी साथ में लगा देनी है, कोई एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस की सर्टिफिकेट भी आपको लगा देनी है। और ये सारे आपको डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज Rohtak इस एड्रेस पर आपको भेज देने हैं। उनतीस जनवरी लास्ट डेट रहेगी शाम पाँच बजे तक। बाई पोस्ट यानी कि बाई डाक के थ्रू या फिर बाई हैंड आप खुद से जमा करवा के आ सकते हैं। तो ये थी कंप्लीट जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपका कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। ये फॉर्म आपको मेरे Telegram ग्रुप पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ से ज़रूर चेकआउट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार की अपडेट में। कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना।